Pharma competition exam की तैयारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नए video देखने के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं। हेलो Friends, मैं हूं Ram Prakash Prajapat और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Pharma Concept For Competition. Friends, आज के video में हम pharmacology सब्जेक्ट के topic antiemetics को discuss करने जा रहे हैं। इसके अंतर्गत हम इसके important 5 questions और उसके Classification को इस तरीके से discuss करेंगे जिससे कि सारे Concept क्लियर हो सके। Video के अंत में आपसे एक गोल्डन क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर comment box में ज़रूर लिखें। Friends, आपका एक लाइक या एक कमेंट हमारे अंदर फिर से नए topic बनाने के लिए हमें एक नई एनर्जी प्रोवाइड करता है, तो video को लाइक करना ना भूलें। वे गोल्डन क्वेश्चन का आंसर comment box में अवश्य दें। तो चलिए यहाँ से आज कुछ नया सीखते हैं। Friends, video शुरू करने से पहले हम antiemetics की डेफिनेशन देखते हैं। तो these are drugs used to prevent और suppress vomiting, यानी ऐसी ड्रग्स जो कि Vomiting को suppress करे या Vomiting होने से बचाए, उसे हम antiemetics drug कहते हैं। Friends, अगर हम इसका Classification देखें तो जनरली इसको 7 कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। और सबसे पहले कैटेगरीज है anti cholinergics, जो कि हाईली इफेक्टिव होती है motion sickness में। Motion sickness का अर्थ हमने पिछले video में भी बताया था, यानी ऐसी कंडीशन जब कोई भी आदमी ट्रेवलिंग करता है तो उसको वॉमिट होने लग जाती है। Friends, इसके अंदर जो आपकी ड्रग्स आएगी वो रहेगी hyoscine, जिसका दूसरा नाम है scopolamine, और सेकंड रहेगी Dicyclomine. इसी तरीके से सेकंड कैटेगरी देखते हैं, वो रहेगी H1 Antihistaminics, जो कि motion sickness के साथ साथ Morning sickness में भी काम में ली जा सकती है। और इसके एग्जाम्पल है Promethazine, Diphenhydramine, Dimenhydrinate, doxylamine, meclizine, जिसका दूसरा नाम मेक्लिजिन भी है, और सिनेरिजिन। Friends, तीसरी कैटेगरी है आपकी न्यूरोलेप्टिक्स या D2 blockers, जिसके एग्जाम्पल है chlorpromazine, triflupromazine, prochlorperazine and haloperidol. And next category देखें, कैटेगरी नंबर फोर्थ, जिसके अंदर आपका रहेगा प्रोकाइनेटिक ड्रग्स, जिसके एग्जाम्पल है metoclopramide, domperidone, cisapride, mosapride and itopride. इसी तरीके से नेक्स्ट कैटेगरी रहेगी आपकी 5-HT3 antagonist, यानी सीरोटोनिन रिसेप्टर में पर्टिकुलर 3 रिसेप्टर को एंटागोनिस्ट करने वाले, जिसके एग्जाम्पल है ondansetron, granisetron, palonosetron and ramosetron. जितने भी सिट्रॉन है वो 5-HT3 antagonist होते हैं। इसी तरीके से नेक्स्ट कैटेगरी रहेगी न्यूरोकाइनिन या NK1 receptor antagonist, जिसके एग्जाम्पल रहेंगे एप्रेपिटेंट और फोसाप्रेपिटेंट।
इसी तरीके से नेक्स्ट कैटेगरी रहेगी आपकी एडजंक्टिव antiemetics, यानी ऐसी ड्रग्स जो कि antiemetics के साथ में दी जा सकती है और उसके एग्जाम्पल हैं डेक्सामेथासोन, बेंजोडाइजेपिन्स, डोनाबिनॉल एंड नेबिलोन। तो Friends, अब हम देखते हैं कुछ इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number 1, chemoreceptor trigger zone is present in option A cerebrum, option B cerebellum, option C medulla oblongata and option D pons varolii. तो Friends, इनमें से सी टी जेड रिसेप्टर कहाँ पाए जाते हैं? तो आपका आंसर रहेगा ऑप्शन सी, यानी कि medulla oblongata. Friends, vomiting centre जो वीसी सेंटर होते हैं वो रिसीव करते हैं सिग्नल्स गैस्ट्रिक इंटेस्टाइनल म्यूकोसा से, कीमोरिसेप्टर ट्रिगर जोन से और वेस्टिबुलर अपरेटस से, जिससे कि वॉमिट इंड्यूस होती है। और ये vomiting centre and C T Z यानी कीमोरिसेप्टर ट्रिगर जोन दोनों ही मेड्यूला ओब्लोंगाटा के अंदर पाए जाते हैं। Friends, सबसे पहले हम बात करें गैस्ट्रिक इंटेस्टाइनल म्यूकोसा के इरिटेशन के बारे में। तो जब कभी भी जीआईटी का इरिटेशन होता है तो वो सीरोटोनिन को रिलीज करता है और उसी की वजह से Vomiting सेंटर स्टिमुलेट होते हैं by the help of five H T three receptor. इसी तरीके से हम देखें chemoreceptor trigger zone have dopamine D two, serotonin five H T three and neurokinin receptor. And next H one receptor stimulation also leads vomiting of all types. तो हमें क्या करना पड़ेगा, ऐसी ड्रग्स देनी पड़ेगी जो इन रिसेप्टर पे एक्ट करे और Vomiting से हमें prevent करे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 2, drug of choice for prophylaxis of motion sickness is option A hyoscine, option B ondansetron, option C domperidone and option D cinnarizine. तो Friends, क्या आंसर होना चाहिए? The right answer is option A यानी कि hyoscine. Friends, hyoscine और scopolamine is used as intramuscular injection या फिर ट्रांसडर्मल पेच, यानी scopolamine को हम ट्रांसडर्मल पेच के रूप में या फिर इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के रूप में यूज में लेते हैं। और जब कभी भी हम इसको ट्रांसडर्मल पैच के रूप में यूज में लेंगे तो ये अप्लाइड किया जाएगा ईयर पिन्ना के पीछे for the prophylaxis of motion sickness. Friends, ये हमेशा ड्रग प्रोफाइलेक्सिस के रूप में दी जाती है। अगर एक बार किसी पेशेंट को Vomiting स्टार्ट हो गई तो फिर इस ड्रग का कोई रोल नहीं रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं हम, cinnarizine is used for treatment of vertigo and it have antihistaminic plus anticholinergic plus anti serotonergic properties. इसी तरीके से H one antihistaminics like promethazine, diphenhydramine, dimenhydrinate, cyclizine and meclizine are also used for prophylaxis of motion sickness. Next question देखें, question number 3, morning sickness is treated by Option A dicyclomine, option B domperidone, option C doxylamine and option D scopolamine. तो Friends, Morning sickness किससे ट्रीट की जाती है? तो आपका आंसर रहेगा ऑप्शन सी यानी कि doxylamine. Friends, Morning sickness का मतलब होता है कि जब कभी भी कोई लेडीज़ प्रेग्नेंट होती है तो उसको मॉर्निंग के समय में Vomiting होती है, उसे हम Morning sickness कहते हैं। और उससे prevent करने के लिए हम जनरली doxylamine जो कि एंटी हिस्टामिनिक ड्रग है उसके साथ में पायरिडॉक्सिन का कॉम्बिनेशन देते हैं, यानी जो विटामिन बी सिक्स का कॉम्बिनेशन होता है और विटामिन सिक्स बी सिक्स यहाँ पे हाई डोज में दिया जाता है। And it is safest antiemetic drug in pregnancy. Next question देखें, question number four, cancer chemotherapy and radiation induced vomiting is treated with option A ondansetron, option B domperidone, option C metoclopramide and option D dicyclomine. तो Friends, इसका क्या आंसर होना चाहिए? The right answer is option A यानी कि ondansetron. Friends, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने pharmacology सब्जेक्ट से रिलेटेड 50 के आसपास वीडियोस अपलोड कर रखे हैं। अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में आ रहे लिंक पर क्लिक करें, जिससे video के अंत में इनको भी आप ओपन करके देख सकें या video के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को ओपन करके देखें। तो Friends, अगर हम बात करें कैंसर कीमोथेरेपी की, तो drug of choice in chemotherapy and radiation induced vomiting is five H T three blockers. जितने भी five H T three blockers होते हैं वो ड्रग ऑफ चॉइस होते हैं कीमोथेरेपी और रेडिएशन इंड्यूस्ड Vomiting के अंदर। And these also effective in hyperemesis of pregnancy. जब प्रेगनेंसी के अंदर बहुत ज़्यादा Vomiting होती है तब हम इन ड्रग्स का भी यूज कर सकते हैं। The examples of five H T three blockers are ondansetron, granisetron, dolasetron, palonosetron and ramosetron. Friends, इसमें अगर हम बात करें लॉन्गेस्ट हाफ लाइफ या मोस्ट पोटेंट की, तो वो रहता है आपका पेलोनोसिट्रॉन। पेलोनोसिट्रॉन में वर्ड पी आ रहा है और पोटेंट में भी वर्ड पी आ रहा है, तो इस तरीके से आप इसको इजीली कैचअप कर सकते हो। और Friends, इनमें से सबसे ज़्यादा शॉर्टेस्ट हाफ लाइफ रहेगी वो रहेगी ondansetron की, इसलिए हम इसकी डोज टी डी एस देते हैं, यानी दिन में तीन बार देते हैं। Friends, इसके अंदर एक ऐसी ड्रग है जो कि प्रोलॉन्ग करती है क्यूटी इंटरवल को, तो वो ड्रग है आपकी डोलासिट्रॉन। Friends, इसके अंदर हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखें तो most emetogenic anti cancer drug होती है सिस्प्लेटिन, और अगर सिस्प्लेटिन के द्वारा कोई Vomiting इंड्यूस होती है अर्ली स्टेज के अंदर, यानी विद इन 24 आवर्स के अंदर सिस्प्लेटिन के द्वारा कोई Vomiting इंड्यूस होती है, तो वहाँ पे five H T three blockers दिया जाता है ड्रग ऑफ चॉइस के रूप में, ये जैसे कि ondansetron.
और अगर सिस्प्लेटिन की वजह से डिलेड Vomiting होती है, यानी after 48 hours vomiting induce होती है सिस्प्लेटिन देने की वजह से, तो वहाँ पे हम ड्रग ऑफ चॉइस देते हैं एप्रेपिटेंट। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आया हुआ है, तो आप इस पे भी फोकस रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं question number 5, levodopa induced vomiting is treated with option A ondansetron, option B metoclopramide, option C domperidone and option D cinnarizine. तो Friends इसका क्या आंसर होना चाहिए? The right answer is option C, यानी कि domperidone. Friends prokinetic drug domperidone is used to treat levodopa induced vomiting, क्योंकि इसकी सीएनएस के अंदर पुअर पेनिट्रेशन है, तो ये कोई भी जो लिवोडोपा या ब्रोमोक्रिप्टिन का जो थेरेप्यूटिक इफेक्ट होता है उसको ब्लॉक नहीं करती है, यानी उसके थेरेप्यूटिक इफेक्ट को ब्लॉक नहीं करके उससे जो एडवर्स इफेक्ट के रूप में Vomiting इंड्यूस हो रही है खाली उसी को ये prevent करती है, तो ये हम उस वहाँ पे प्रीफर कर सकते हैं। Prokinetic drug act by stimulating five H T four receptor. जो भी प्रोकाइनेटिक ड्रग है वो five H T four receptor को स्टिमुलेट करके एक्ट करती है, जबकि हमने Antiemetic में वो जो ग्रेनिसिट्रॉन देखी थी वो किस पे एक्ट कर रही थी? Five H T three receptor को ब्लॉक कर रही थी, और ये five H T four receptor को स्टिमुलेट कर रही है। प्रोकाइनेटिक का मतलब होता है ऐसी ड्रग्स जो कि हमारे गैस्ट्रिक एम्प्टिंग को फास्ट करे, तो क्या होगा, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट फास्ट हो जाएगा, जिससे कि हमारा गैस्ट्रिक का एम्प्टिंग टाइम कम हो जाएगा और जल्दी से गैस्ट्रिक एम्प्टिंग हो जाएगी, तो उस पेशेंट के अंदर Vomiting नहीं होगी। तो friends prokinetic drug act by stimulating five H T four receptor and acetylcholine release. This drug accelerate gastric emptying, so also use to treat constipation. ऐसी ड्रग को हम कॉन्स्टिपेशन के ट्रीटमेंट में भी काम में ले सकते हैं। इसी तरीके से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है, वो है सिसाप्राइड, जो कि प्रोकाइनेटिक ड्रग पहले यूज में ली जाती थी और अब इसको बैन कर दिया गया है क्योंकि इससे कार्डियक अरिथमिया होता है। Friends आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमने फार्मा सब्जेक्ट से रिलेटेड लगभग 100 से भी ज़्यादा वीडियोस अपलोड कर दिए हैं। अगर आप उनको देखना चाहते हैं तो हमारे video के डिस्क्रिप्शन में दिए गए चैनल के लिंक को ओपन करके देखें। तो Friends अब वक्त आ गया है आज के गोल्डन क्वेश्चन का। The golden question of this video is example of a drug act by inhibiting five H T three receptor is option A metoclopramide, option B ondansetron, option C scopolamine and option D domperidone. तो Friends इसका आंसर comment box में अवश्य लिखें। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें तथा साथ ही साथ बेल आइकन दबा दें, जिससे आने वाले सभी वीडियोज आपको सही समय पर मिलते रहें। मैं Ram Prakash Prajapat आपसे फिर मुलाकात करूंगा एक नए video में एक नए topic के साथ। तब तक के लिए best of luck for exam and thanks.